एक cr की कार चलाते हैं Alu Arjun. जाने south स्टार्स की लग्जरी गाड़ियों के बारे में। south के पॉपुलर actors में से एक Alu Arjun चौंतीस साल के हो चुके हैं। 8 अप्रैल उन्नीस सौ तिरासी को Chennai में जन्मे Alu ने 2003 में film Gangotri से डेब्यू किया। यह फिल्म hit रही। वैसे Alu को फिल्मों के साथ ही कारों का भी शौक है। उनके पास कई गाड़ियां हैं, लेकिन BMW X6 उनकी फेवरेट कार है। इसकी कीमत करीब 1 करोड़ रुपए है। इस पैकेज में हम बता रहे हैं south के सुपरस्टार्स और उनकी लग्जरी गाड़ियों के बारे में। Prabhas Telugu फिल्मों के जाने माने स्टार हैं। Bahubali ने उन्हें हिंदी ऑडियंस के बीच भी पॉपुलर कर दिया है। वो मशहूर एक्टर Uppalapati Venkata Krishnam Raju के भतीजे हैं। साल 2002 में film Ishwar से करियर शुरू करने वाले Prabhas ने Chhatrapati 2005, Badla 2009, एक Niranjan 2009, Darling 2010, Rebel 2012 और Mirchi 2013 जैसी फिल्मों में काम किया है। Prabhas Bollywood film Action Jackson में कैमियो रोल कर चुके हैं। तमिल फिल्मों के सुपरस्टार Rajinikanth ने Telugu, Malayalam, Kannada और Hindi फिल्मों में भी काम किया है। Robot 2010, Mutu 1995, Chandramukhi 2005 और Shivaji 2007 उनकी कुछ प्रमुख फिल्में हैं। उन्होंने हिंदी में पांच अंधा कानून, बुलंदी, खून का कर्ज, इंसानियत का देवता और गैर कानूनी जैसी कई फिल्में की हैं। वो पिछले 40 सालों से फिल्मों में काम कर रहे हैं। साल 2016 में पद्म विभूषण मिला। चिरंजीवी तमिल, Telugu और Kannada के अलावा हिंदी में भी कई फिल्में कर चुके हैं। न्यायम कावली 1981, मोंडी घटम 1982, स्वयं कृषि 1987, गैंग लीडर 1991 और इंदिरा 200 जैसी south इंडियन फिल्मों में काम किया है। Bollywood की बात करें तो प्रतिबंध 1990 और आज का गुंडा राज 1996 उल्लेखनीय है। चिरंजीवी करीब 10 बार फिल्म फेयर south अवार्ड जीत चुके हैं। इसके अलावा भारत सरकार उन्हें देश का तीसरा सबसे बड़ा सम्मान पद्म भूषण भी दे चुकी है। चिरंजीवी की तरह ही उनके बेटे रामचरण तेजा ने भी south खासकर Telugu फिल्म इंडस्ट्री में अच्छा नाम कमाया है। उन्होंने चिरुथा 2007, नायक 2013, येवाडू 2014 और ब्रूसली द फाइटर 2015 जैसी hit फिल्में दी हैं। हालांकि हिंदी में उन्हें सफलता हाथ नहीं लगी। 2013 में उन्होंने जंजीर में काम किया था, जो बुरी तरह फ्लॉप हुई। महेश बाबू खासकर Telugu सिनेमा के लिए जाने जाते हैं। उन्होंने राजकुमारुडू 1999 से south Indian film industry में डेब्यू किया था। मुरारी 2001 और।